हेलो दोस्तो मैं आपका दोस्त सेवक सेंग और आप देख रहे हो मिश्टर सेवक मेकैनिकल यूट्यूब चैनल आज की दोस्तो जो वीडियो है वो है सोलर वाटर हीटर के बारे में जैसा के आप देख रहे हूँ के हम इसको आज हम फ्यट कर रहे हैं तो मैं कोशिश करूँगा कि एक ही वीडियो में काफी कुछ आपको बताया जाए जैसा कि आपके घर के लिए कितने लीटर का लगाना चाहिए और इसके फैदे क्या है, नुकसान क्या है, क्या इसके उपर सबसिटी मिलती है और कितना इसके उपर खर्चा आएगा, जानी कीमत क्या है, रखरुखाव क्या है और कितना समय यह चलेगा कोशिश करूँगा मैं एक ही वीडियो में काफी टॉपक के उपर हम बात करें 12 मिंट के आसपास वीडियो होगी, अगर आप पूरी वीडियो देख लेते हो, तो एक ही वीडियो में आपको काफी सवालों के जवाव मिल जाएंगे यह वाला जो वाटर हीटर है, यह दोस्तों 200 लीटर वाला वाटर हीटर है और जितने भी यह हीटर होते हैं, जैसे के यह 200 लीटर वाला है, इसके अंदर यह वाली जो काच की टूब है, यह 20 लगेगी, अगर 100 लीटर वाला है, तो इसके अंदर 10 लगेगी, अगर 300 लीटर वाला है, तो इसके अंदर 30 टूब लगेगी यह इसकी पहचान होती है और जो इसका टेंक है यह एक थर्मस की तरहें काम करता है के पानी गर्म होकर इसके अंदर स्टोर हो जाता है उसके बाद है जी इसका स्ट्रक्चर जो के लोहे का होता है बाकी अलग अलग कमपनी का अपना-पना है कई कमपनी यह GI का भी देती है और यह वाला जो टेंक है यह अंदर से SS, Stainless Steel, 304 नंबर और जो बाहर की तरफ फिस यह लगा हुआ है यह GI का है जानि के यह वाला जो टेंक है यह काफी साल चलेगा खराब नहीं होगा और GI और स्टील के बीच एक इंसलिटर लगाया जाता है एक तरह की फोम तांके पानी ज्यादा ठंडा ना हो और जो नीचे की तरफ आप देख सकते हो जो फैटंग हम दे रहे हैं इसके उपर हम ट्यूब फैट करेंगे क्योंके मैं पहले ही बता चुका हूँ कि ये दो सो लीटर वाला है तो बीच ट्यूब इसके अंदर लगेगी इसके लिए आपको कोई बीचली की जरूरत नहीं कोई गैस की नहीं बस सिर्फ सोलर की रोशनी चाहिए बाई चांस सोलर की रोशनी नहीं भी आती धूप ना निकले तो बाकी इस तरह से इसकी फैटंग हो जाती है ये देख सकते हूँ आप स्ट्रक्चर ही इस हसाब से बनाया जाता है कि इसके उपर ये अच्छी तरह से फैट आ जाई कोई भी आदमी इसको फैट कर सकता है क्योंकि इसको सिर्फ नाट बोल्ट ही लगाने है ये अच्छी तरह से टैंक फैट हो गया दोस्तो पहले इसके उपर सबसिटी मिलती थी लेकन अभी नहीं मिल रहे और एक इसके अंदर ये देखें अलमीनियम की तरह एक रोड होता है ये लगाया जाता है जो पानी का हार्डनस है उसको खत्म करने के लिए ये आप खुद खत्म होता चला जाता है और पानी का जो हार्डनस है वो भी खत्म कर देता है इसकी दोस्तो लाइफ तकरिबन ज्यादा नहीं शेम ही नहीं है अगर आपका जो पानी है ज्यादा हार्डनस है तो आप इसको खोल कर समय समय पर चेक करते रहें उसके बाद जैसे ही यह खत्म हो जाए आप यह नया रॉड लेकर लगा दें और जो नीचे की तरफ हमने एक फैटंग दी थी इसकी उसके उपर हम एक end cap लगाएंगे जो के प्लास्टिक के है इसके बीच जो मैंने आपको काच की ट्यूप दखाई थी वो हम लगाएंगे यह वाला जो गीजर है इसको ETC टाइप गीजर बोलते हैं एवाक्यूटेड ट्यूब कॉलेक्टर जो यह वाले ट्यूब आप देखोगे जो इस बॉक्स में आ रहे हैं मैं अभी आपको यह खोल कर दखाता हूँ यह आपको दोस्तो इस तरह से लगेंगे जैसे के हमारे घर में जो सोलर पैनल है बीजली बनाने के लिए लगाए जैसे के पॉली क्रेस्टल एन उस कलर में आपको यह दखाई देंगे लेकन जो हमारे घर में पीवी मिडून लगे रहते हैं उसके उपर धूप पढ़ने से वो हमें बीजली देते हैं और इसके उपर धूप पढ़ने से यह हमें गर्म पानी करके देते हैं यही वोट में ट्यूब है इसकी जिसको एटी सी बोलते हैं और यह वैक्यूम की गई ट्यूब हरती है बाकी आप कलर देख सकते हो सेम वैसा है जैसा सोलर मेडूल का होता है कि यह वाला जो डॉट साब देख रहे हो शोटा सा नुकीला अगर बाई चांस जहां से यह टूट जाए तो आपकी यह ट्यूब पूरी बेकार हो जाएगी क्योंकि यह वैक्यूम की जाती है और यह वाली जो ट्यूब है यह टफन गलास की रहती है लेकिन इसके अंदर फिर एक काच की टूब है दोनों एक साथ ही जोडी गई है अंदर की तरफ आप देख सकते हो के कौपर की परत है और बाहर की तरफ आप देख सकते हो के यह बलू कलर है जिसके उपर रोशनी पढ़ने से यह पानी गर्म करके देती है इसके बाद हम दोस्तों इसको फेट करते हैं फेट करने के लिए हमने शैंपू लिया है जाग बनाने के लिए और एक यह वाले रवड रंग है रवड रंग लगाने के बाद इसको हम शैंपू लगाएंगे और जो नकीला मैंने पार्ट आपको दखाया था वो नीचे की तरफ रखेंगे क्योंकि उपर से पानी इसके अंदर आएगा और पानी गर्न होगा तो जो होड़ वाली सेड है वो हम उपर टैंक में लगाएंगे और जो नकीला सिरा है वो हम नीचे रखेंगे दोस्तो इसका वैसे रखर खाव जही है के आप इस ट्यूब के उपर कोई नकीला पदार्थ ना लगने दे नहीं तो आपकी जो ट्यूब है वो तूट सकती है जैसे बार्च में और वगरा पड़ते हैं तो वो इसको कुछ भी नहीं करते बस यही है के कोई नकीली चीज इसके उपर ना लगे और दूसरा दोस्तों जैसा के आप देख रहे हो के अगर आप अपने पुराने घर के अंदर यह लगा रही हो ना तो फिर आपको काफी मेहंत करनी पड़ेगी जैसे के यह वाला जो फ्लोर है इसको फिर से जनी के प्लंबर पूरी जरी देकर काट कर पैप लगा रही है क्योंके इसकी जो फिटंग है वो हर एक कमरे में देनी है रसोई में बातरूम में जह जहां पर वाशिंग मिशीन है वहां तक लेकर जानी है तो काफी मेहंत हो रही है लेकन इसके मकावले अगर हम दूसरे गीजर की बात करें वो हम किचन में सीधा लगा लेते हैं जा बातरूम में हम सीधा लगा लेते हैं लेकन यह वाला गीजर लगाने के लिए आपको एक टंक की पाणी वाली और एक पलंबर बुलाकर पाइप की फिटंग अलग से करनी पड़ेगी दोस्तो इसके उपर सबसिटी अभी बंद है नहीं मिलती मैं पहले ही बता चुका हूँ अगर हम इसकी कीमत की बात करें तो यह दोस्तो 100 लिटर से लेकर आपको जो ज़्यादा हमारे घर में यूज होता है तीन सो लिटर तक जो 100 लिटर है वो तकरीबन 15 14 से 15 जार पे जो 200 लिटर है वो 20 जार से लेकर 25 जार और जो 300 लिटर वाला है वो तकरीबन आपको 25 से तकरीबन 30 जा 35 जार के आसपास लगेगा बाकी अलाग अलाग कमपनी का अलाग अलाग रेट रहता है वो मिटीरियल के हसाब से अलाग अलाग रेट है मैंने अंदाजन आपको बता दिया जो 200 लीटर या 300 लीटर मैं बोल रहा हूँ वो जो आप इसके उपर टेंक देख रहे हो पानी वाला जो के पानी गर्म होने के बाद इसके अंदर स्टोरज रहेगी गर्म पानी की उसकी कपेश्टी है जो यह वाली रोड है यह अगर बाई जांस टूट जाती है तो 100 रुपे के आसपास आपको यह मिलेगी तो हमने जो गीजर है वो पूरा फेट कर दिया है एक दोस्तो आपको इसमें ख्याल रखना होगा के गर्मियों के दिनों में यह वाली जो टूब है इसके उपर आप कोई कपड़ा डाल का रखें नहीं तो टैंक फट भी सकता है ज्यादा पानी गर्म होने से इसमें यही एक सबसे बड़ी कमी है यह पूरे साल में अगर आप रिबन 310-15 दिन पूरे साल में पानी गर्म करके देगा क्योंकि कोश दिन पूरे साल में बार्च के आयाते हैं कोश दिन सर्दियों के जब धूब नहीं निकलती तो उन दिनों में यह पानी गर्म नहीं करेगा उन दिनों में जो इसके अंदर 3000 वाट का एक हेटर लगा हुआ है वो आपको बीली से पाणी गर्म करके देगा और जो एंपट सप्लाई है वो हम नीचे की तरफ देते हैं यह वाली और जो ओटपट सप्लाई है उसके उपर आपको यह वाला इंसुलेटर पाइप लगाना होगा क्योंकि अगर आप यह नहीं लगाते हो तो फिर आपका गीजल लगाने का कोई फैदा नहीं है क्योंकि सर्दियों के दिनों में फर्च ठंडा रहता है और बाई चांसा आपकी जो लेंथ है वो दूर है माली जी कोई पचास फैट दूर है आप गीजल से तो वहां तक पानी आता आता ठंडा हो जाएगा ऐसलिए यह वाला पाइप आपको लगाना जरूरी है जो ओटपट में यह देखें आप लगा हुआ देख सकते हो जितना भी यह वाला बलैक रंग में पाइप है यह सारा ओटपट के लिए यह लगाया गया है जानी आप यह कह सकते हो के अगर आप 20.000 रपे का जब 25.000 का गीजल लगा रहे हो और आपने पहले फैटंग नहीं दी आपके घर में पाइप की ओटपट के लिए गर्म पानी की तो फिर आपका तकरिबन 10-15.000 रपे और खर्चा आ सकता है असानी से क्योंकि एक टंक अलग से आपको पानी का रखना होगा और घर में पूरी फैटंग देनी होगी और यह वाला जो उपर की तरफ है जहां से हमें ओटपट गर्म पानी मिलेगा हमने एक बार टंक को पूरा फ़र कर देखा था कि कहीं लीक ना हो जाए तो मैंने पहले आपको बताया भी फिर बोड़ रहा हूं कि गर्मियों के मौसम में आप इसके उपर कोई कपड़ा जहां कोई तरफ पाल गरा रखें क्योंकि अगर वो नहीं रखोगे तो फिर आपके जितने वी जोड़ है वो लीक हो जाएगे और टैंक भी फट सकता है जहां पर दोस्तों हम बीली से चलने वाला जो गीजर है जो राड है उसकी वो लगाएंगे ये श्पेशल राड आती है पानी गर्म करने के लिए इसके अंदर ही थर्मोस्टेट लगाया जाता है बाकी दोस्तों ये दो तरह के गीजर आते है उसके उपर हम एक वीडियो अलग से बनाएंगे अगर हमारे घर के लिए ये गीजर चाहिए तो कम से कम 200 लिटर वाला गीजर आप चूई करें क्योंकि इससे शोटा आपको कोई ज्यादा बेनिफेट नहीं देगा अगर हम इसकी लाइफ की बात करें लाइफ इसकी तक्रीबन तक्रीबन जहां तक हमने देखा है 10-15 साल तक अराम से आपको गर्म पानी देता रहता है लगातार बगैर किसी खर्चे के लेकन प्राबलम तब आती है जब इसकी कोई टूब बगैरा तूट जाती है तब आपको वो वाली टूब नहीं लगानी होगी अगर हम इसकी मेंटिनस की बात करें रिपेर की तो इसमें कोई ज्यादा रिपेर नहीं एक मैंने आपको जो पहले दिखाया कि अगर आपका पानी ज्यादा हार्ड है तो उसके लिए जो उसके अंदर रोड है वो समय समय पर आप चेंज करें तांके आपका जो टैंक है वो खराबना हो और दूसरा जो हमने उपर की तरफ रबड लगाई थे कई बार वो लीक हो जाते हैं तो वो रबड आपको मिल जाएंगे वो रबड आप चेंज कर सकते हो तो आप अपने घर के लिए बेफिकर होकर इसको लगाना चाहते हो तो लगा सकते हो क्योंकि इसका कोई भी खर्च नहीं है कोई गैस का खर्च नहीं कोई बिजली का नहीं कोई इंदन का नहीं आज की हमारी वीडियो दोस्तो इतनी थी देखने के लिए आपका बहुत-बहुत थेंक यू अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आई हो तो इसको सब्सक्राइब जरोल करें इस तरह की जानकरी वाली वीडियो देखने के लिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत थैंक यू